कोई ऐसी बीमारी नहीं है जो इस प्रयोग से भागे नहीं कैसी भी बीमारी हो पदम आसन में बैठ गए और जीब की नौक दांतों के मूल में आगे पीछे गुमाई ओम आरोग ये ओम आरोग चिंतन करो कैसी भी बीमारी हो भाग जाई कि दूसरा उपाई गाय पालो उसको चारा बार अपने हाथ से दो और कभी कभी उसको गाय को सहलाओ गाय के जो हमब होता है न उपर टेक राजे समय उदर सुर्य के तो नारी होती है और किसी प्राणी में सुर्य के तो नारी नहीं होती है मैस मैस में मुट में किसी में नहीं गाय में होती है इसलिए गाय का मल मुत्र भी पवित्र माना जाता है गोबर मुत्र किसी बड़े ब्राहमन का, तपसी का, राजा का बड़ा प्रधान मंत्री है, बड़ा रास्टरपती है, तभी भी उसका डबल सिंगल छी, लेकिन गाहे का डबल सिंगल भी पवित्र माना जाता है, गाहे में गुव कीरन होते हैं अभी गौशालाओं में लोग फर्ष बनाते हैं और गायों को ठीक रखना है, लेकिन जैसे व्यक्ति, शूलों पर खड़ किसी व्यक्ति को बोलो, लोहे के शूल पर खड़ रहो तो उसको जैसे पीड़ा होती है, ऐसी गायों को फर्ष पर खड़ा करने में आनी होती है, गाय फर्ष था, लेकिन अभी हमने आदेश दे दिया, दो दो फीट मिट्टी विचाने का, जहां भी फर्ष है, वह मिट्टी विचाओ, गाय का गोबर, गाय का जहान वाँ पड़े, वोई उठा के फिर खेतों में दो, अना आज सात्पिक होगा, तो गाय को खिलाएं, फिर गाय को सहलाएं, कैसा भी बीमार हो, उंगलियों के अग्रभाग से गाय की प्रसंता अपने शरीर में जाएगी, रोग भाग जाएगे, राम सुगदास महराजी ने विल में लिखा के अगर मेरा शरीर इगर उदर कहीं छूट जाता और गंगा किनारे नहीं ला सकते, तो जहां गायों की धूली हो, गाय आती जाती हो, जहां गायों की धूली हो, चरण रज हो, वहां मेरी अर्थी को अगनी संसकार करना, यह बिल्कुल पक्की बात आपको सुना रहा हूँ. नाम सुगदास जी जैसे जिनको आप जानते हैं अच्छी तरह से, इतने पवित्र संत भी अपनी अंतिम यात्रा गोधुली में अगनी संसकार चाहते हैं, कितनी महिमा है गाय होगे। अपती के लिए भी अच्छा है। आपको फिर से नमस्कार, धन्यवाद, आप बैठे रहना तुम्हें रेल गाडी में अच्छा है।